अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं लेकर आई हूँ Chicken Lolipop, जो कि बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी बनती है और आप इसको इफ्तार में भी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही मज़े का बनता है। तो इस Recipe को है ना आप लास्ट तक एंजॉय कीजिए। पसंद आए तो लाइक भी कीजिए। मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से कर लीजिए। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधे किलो चिकन के बोनलेस पीस लिया है, यानी कि इसमें से हड्डियाँ को निकाल कर मैंने चिकन के पीसेस को ले लिया है। छोटे छोटे क्यूब्स में मैंने काट लिया है और इसको मिक्सी जार में डालकर इसको पीस लेना है। तो इस तरीके से हमें पीसना है, बारीक कर लीजिए। उसके बाद जो है इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे जो है आठ से दस ब्रेड की स्लाइसें लिए हैं और इसको इस तरीके से जो है छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है। आप रफली तोड़ लें क्योंकि इसको जो है ना मिक्सी जार में डालकर इसका भी एक पाउडर बनाना है। तो इस तरीके से जो है ना डाल दिया है और फिर देखिए पाउडर जो है हमारा बनकर रेडी हो गया है। बस एक से दो बार इसको घुमाएंगे तो ये हमारा पाउडर बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसी के साथ में जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालना है, टू टेबल स्पून भर के डालिए। और फिर जो है एक चम्मच मैंने चाट मसाला का पाउडर और आधे चम्मच मैंने गरम मसाले का पाउडर, एक चम्मच जीरा का पाउडर, एक चम्मच धनिया का पाउडर डालना है, है और एक चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर डालना है और एक चम्मच इसमें कुटी हुई लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच से मैंने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डालना है। थोड़ी सी मैंने हल्दी भी डाल दिया है, हल्दी का पाउडर, और इसी के साथ में एक नींबू के रस को डाल देना है। एक अंडे को तोड़ के इसमें डाल दीजिए और फिर जो है नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे इसमें। तो मैंने यहाँ पे लिया है वन टेबल स्पून नमक और फिर जो है यहाँ पे थोड़ी सी हरा धनिया के पत्ते भी डाल देना है। और इसको बाइंडिंग के लिए मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स को डाल दिया है, तो आधे इसमें डाल दीजिए और फिर अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। तो बस इस तरीके से ही मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें बटर हो तो वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चीज़ स्लाइस लिया है अमूल का और इसको अच्छे से स्क्वायर शेप में मैंने काट लिया है। इस तरीके से काटने के बाद जो है ना इसकी जो क्लीन रैप है वो हट जाएगी। और फिर देखिए एक छोटा बॉल लेना है, उसमें एक अंडे को फिर से तोड़ के डाल देना है। डालने के बाद जो है इसमें थोड़ी सी नमक डाल देंगे और थोड़ी सी मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर स्प्रिंकल कर दिया है। बस इसको अच्छे से बीट कर लेना है, यानी कि फेंट लीजिए और फिर जो है फेंटने के बाद इसको साइड कर देना है। अब देखिए यहाँ पे मैंने आइस स्टिक लिया है, आप चाहे तो आइसक्रीम खाकर आइसक्रीम की डंडी को बचा सकते हैं। तो इस तरीके से नींबू के साइज़ का आपको हाथों में पोर्शन लेना है और जो है इसको थोड़ा फ्लैट करते हुए जो स्टिक है इसके ऊपर रख देंगे। और फिर देखिए मैंने चीज़ जो स्लाइस वाली है और जो इसको फोल्ड करके इसमें बीच सेंटर पर रखते हुए इसको गोला टाइप का आकार दे देंगे, यानी कि जो है लॉलीपॉप जैसा होता है तो लॉलीपॉप का ही आकार देना है। तो इस तरीके से जो है ना शेप बनाइएगा, हाथों से ही थोड़ा सा प्रेस करते हुए चिकना कर लीजिए और फिर जो एक एक प्लेट में एक एक करके डालते जाइए। तो बस क्या करना है, सिंपल सा हाथों में थोड़ा सा पोर्शन लेना है। उसके बाद देखिए बीच में रख देना है स्टिक को, यानी कि डंडी को रख दीजिए, आइसक्रीम की डंडी को, और उसके बीच में रख देना है चीज़ स्लाइस। तो उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पे कोई सा भी चीज़ ले सकते हैं। तो इस तरीके से जो है अच्छे से इसको थोड़ा फ्लैट करेंगे और हाथों से थोड़ा सा घुमाते हुए इसको अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो इसी तरीके से आपको बना लेना है सारे जो है आपको लॉलीपॉप इसी तरीके से बनाना है। तो देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। तो इस तरीके से क्या करना है, अब इसको साइड करेंगे और देखिए मैंने एक प्लेट में जो ब्रेड क्रम्स लिया है और दूसरे में यहाँ पे अंडे हैं। तो इस तरीके से जो है एक एक स्टिक उठाना है और अंडे में अच्छे से इसको घोल में डालकर इसमें मिक्स कर लेना है। उसके बाद जो है ब्रेड क्रम्स के ऊपर कोटिंग कर देना है, यानी कि स्टिक को इसमें डाल देंगे लॉलीपॉप को और ऊपर से अच्छे से कवर कर देंगे। तो इसी तरीके से अंडे में पहले इसको कोटिंग कर लेना है, यानी कि घोल को इसमें चिपका लीजिए, बहुत ही अच्छे से कोटिंग हो जाएगी। इसके ऊपर से ब्रेड क्रम्स को डाल देना है। तो एक एक करके इसी तरीके से आप बना के रख लीजिए। उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने तेल अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। एक एक करके इस लॉलीपॉप को डाल देना है और इसको गोल्डन कलर होने तक का फ्राई करेंगे, यानी कि आपको इसको फ्राई करने में पाँच से छः मिनट लग सकते हैं और मीडियम हीट पे ही इसको फ्राई करेंगे। जब इस तरीके का कलर दिखने लगे फिर निकाल लेना है और इसके साथ में जो बाकी के भी स्टिक है यानी कि लॉलीपॉप है उसको अच्छे से इसमें फ्राई कर लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही जल्दी बनता है। आप चाहे तो इसको बनाकर रख लीजिए और जब आप खाने के लिए इफ्तार में बैठे तो आप फटाफट से इसको फ्राई कर सकते हैं। तो बस आप इंजॉय कीजिए इस Recipe को। अगर पसंद आती है तो कमेंट में बताइए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो इफ्तार के लिए शेयर कीजिए। Thanks for watching video देखने के लिए और लाइक कीजिए। Bye bye.